तो माय डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 6th Semester यानी कि बी ए छठे सेमेस्टर के सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र के फर्स्ट पेपर यानी कि प्रथम प्रश्न पत्र के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। तो जिन जिन यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ लिखित होने वाली हैं उन सभी के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है। वीडियो को काफ़ी आपको देखना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि इसमें वही सारे क्वेश्चन मैंने शामिल किए हैं जो आपके एग्जाम में आने की पूरी उम्मीद है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और काफ़ी हेल्पफुल वीडियो साबित होगी आपके एग्जाम के लिए। और एक बात मैं आपको और बता दे रहा हूँ, और ये क्वेश्चन तो मैं आपको दूँगा, साथ साथ में उसका उत्तर भी पीडीएफ सहित देने वाला हूँ। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन की ओर। तो आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है कि एस सी दुबे का जन्म कब और कहाँ हुआ था। ठीक है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, तो ध्यान से सुन लीजिएगा। महत्वपूर्ण प्रश्न है। एस सी दुबे का मतलब आप लोग समझ रहे हैं ना, एस का मतलब श्याम और सी का मतलब चरण। ठीक है, तो श्याम चरण दुबे का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था, तो उत्तर लिखेंगे। इनका पूरा जन्म यानी दुबे जी का पूरा पूरा मतलब कि इनका जो जन्म है वो मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर में 25 जुलाई 1922 को हुआ था। चौहत्तर वर्ष की आयु में 4 फरवरी उन्नीस सौ छियानवे को इनका निधन यानी कि देहांत हो गया। तो इनका जन्म और मृत्यु के बारे में परिचय। और जो एस सी दुबे थे बहुत ही प्रमुख और बहुत ही पॉपुलर समाजशास्त्री थे। ठीक है, सो तो इनको काफ़ी ज़्यादा समाज के क्षेत्र में इन्होंने अपना योगदान दिया है। ठीक है, और फिर उसके बाद में ये साहित्यकार हैं। ठीक है, ये प्रमुख समाजशास्त्री हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे बात को। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि एस सी दुबे यानी कि श्यामचरण दुबे की प्रमुख रचनाएँ बताइए। तो ध्यान से सुन लीजिएगा। पहली जो रचना थी इनकी वो थी द कमार इंडियन विलेज जो कि 1955 में आई थी। फिर थी इंडिया, ठीक है, इंडियाज चे, ठीक है, चेंजिंग विलेज जो कि उन्नीस सौ अट्ठावन में आई। इसी तरह इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं जो कि अगर परीक्षा में आए तो इसी प्रकार लिख दीजिएगा। ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है भी। अगला की अगला प्रश्न है कि किसान संघर्ष की चर्चा ए आर देसाई ने किस पुस्तक में कब और आ, मतलब कि किस पुस्तक में उन्होंने और कब किया है। तो किसान संघर्ष की चर्चा में ए आर देसाई जो कि प्रमुख समाजशास्त्री हैं, इन्होंने एक पुस्तक में उसके बारे में वर्णन किया है जो कि यहाँ पर प्रस्तुत है। किसान संघर्ष की चर्चा अपनी दो पुस्तकों, पहली पीजेंट स्ट्रगल इन इंडिया जो कि उन्नीस सौ उन्यासी और agrarian struggle in India after independence 1986 में देसाई ने स्वतंत्रता से पहले और स्वतंत्रता के बाद के किसान संघर्षों पर अभूतपूर्व सामग्री प्रस्तुत की है। पहले और आज के समय में हुए किसान संघर्षों के बीच के अंतरों को उन्होंने समझाया है अपने पुस्तकों के माध्यम से, तो ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न को है कि अंबेडकर की रचनाएँ बताइए, यानी कि बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर की प्रमुख रचनाएँ कौन कौन सी हैं, तो उनके बारे में यहाँ पर आपको दिया गया है, सारी रचनाएँ हैं इनकी, ठीक है। पहली पुस्तक इनकी थी द अन, ठीक है, अनटचेबल्स हु आर दे. इसी तरह इनकी प्रमुख रचनाएं हैं, पढ़ लीजिएगा और नोट कर लीजिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न आ सकता है एग्जाम में, तो ध्यान रखेंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो कुछ क्वेश्चन डॉक्टर मुखर्जी जी से संबंधित देखने को मिलेंगे। तो डॉक्टर मुखर्जी जी के सामाजिक मूल्यों के बारे में क्वेश्चन है, ये हालांकि उम्मीद कम है आने के, लेकिन इनका जन्म और मृत्यु के बारे में, रचनाओं के बारे में जान लीजिए। तो मुखर्जी यानी कि राधा कमल मुखर्जी का जन्म जो है वो सात दिसंबर अठारह सौ नवासी को बंगाल के मुर्शिदाबाद जिले के बरहामपुर में बंगाली ब्राह्मण परिवार में हुआ था। बरहामपुर पश्चिम बंगाल में ग्रामीण परिवेश का एक कस्बा था। उनके पिता नामी वकील यानी एडवोकेट थे, साथ ही वे बड़े विद्वान भी थे, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे राधा कमल के मुख राधा कमल मुखर्जी जी के जीवन परिचय के बारे में और उनकी कुछ प्रमुख रचनाएं रही हैं जिनके बारे में आपको पढ़ लेना है, ठीक है। और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। पहली पुस्तक थी sociology and mysticism, the foundations of Indian economics, ठीक है, the rural economy of India. इसी तरह की इनकी प्रमुख रचनाएं हैं जिनको आपको चार पांच जरूर तैयार कर लेना है, फिर प्रकार लिखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि कर्वे की किस पुस्तक में भारतीय समाज की संरचना का चित्रण है, मतलब कि वो तो बताया गया है, साथ साथ में फोटो भी है, तो ध्यान रखेंगे kinship organisation in India society में, जो कि इनकी पुस्तक है कर्वे की, प्रमुख विद्वान है, समाजशास्त्री हैं, उन्नीस सौ तिरपन में इसका प्रकाशन हुआ था, ठीक है। प्रभुजात की अवधारणा को संक्षेप में बताइए, हालांकि क्वेश्चन कम उम्मीद है आने की, लेकिन थोड़ा पढ़ लेंगे तो बेटर ही रहेगा, ठीक है। चलिए एस सी दुबे का परिचय यहाँ पर पढ़ सकते हैं आप लोग पूरा, यहाँ पर लिखा गया अच्छे से, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, लेकिन आप लोग जन्म मृत्यु कहाँ पर जन्म हुआ, कहाँ पर मृत्यु हुई, इतना भी लिख देंगे, और बाकी समाजशास्त्र लिख देंगे कि प्रमुख समाजशास्त्री थे, इन्होंने समाज में अपना काफ़ी ज़्यादा योगदान दिया है, काफ़ी ज़्यादा समाज में परिवर्तन के लिए इन्होंने कार्य किया है। इसी तरह बना के भी लिख देंगे तो पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वर्ग की दो परिभाषा दीजिए, वर्ग जाति, ये सब कॉमन क्वेश्चन है जो कि फंसेंगे ही फंसेंगे। दोनों की परिभाषा अच्छे से तैयार कर लीजिएगा और दोनों में डिफरेंस संबंध। तो पहले वर्ग की दो परिभाषा में एक प्रमुख विद्वान जिनका नाम है आगबर्न और निमकॉफ के अनुसार इसकी परिभाषा है वो किसकी, वर्ग की। इन्होंने कहा कि सामाजिक वर्ग उन व्यक्तियों के समुच्चय को कहते हैं जिनकी किसी समाज में एक सदृश सामाजिक स्थिति हो, ठीक है, उसको हम वर्ग कहेंगे। वहीं पर दूसरे विद्वान मैका एवं पेज ने कहा है कि एक सामाजिक वर्ग सामाजिक स्थिति के आधार पर अन्य लोगों से पृथक किया गया एक समुदाय का एक भाग है।
इसको समुदाय बोलते हैं। अगला प्रश्न है कि वर्ग की कुछ विशेषताएँ हैं, कुछ इसके फीचर्स हैं जिनके बारे में जानते हैं। पहला कि समान स्थित, दूसरा भावनात्मक जो, ठीक है, जुड़ाव, ये वर्ग की विशेषताएं हैं। अगला कि वर्ग पक्षधर, चौथा शक्तिशाली संगठन, ऊंच नीच की भावना, धन का महत्व, वर्ग चेतना, वर्गों में खुलापन, वर्ग विभिन्नता, संकुचित सामाजिक पर, ठीक है, परिधि, वर्ग की पहचान, जन्म का महत्व नहीं, वर्गों, वर्ग में अवसरों की प्राप्त, परिश्रम का महत्व, ये कुछ प्रमुख वर्ग की विशेषताएं हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। महत्वपूर्ण प्रश्न साबित होगा एग्जाम के लिए। अगला है कि जाति एवं वर्ग में डिफरेंस और दोनों में संबंध आपको तैयार कर लेना है। तो जाति और वर्ग में प्रमुख अंतर प्रस्तुत है। पहला अंतर है कि जाति का आधार जन्म है। ध्यान से सुनेंगे, पहला डिफरेंस है कि जाति का आधार जन्म है जबकि जाति वर्ग है, ठीक है, जाति वर्ग है जबकि वर्ग में स्वतंत्रता है, ठीक है। यानी पहला ये है कि जैसे आप जिस भी घर में जन्म लेते हैं उसी जात के आप कहलाएंगे। ब्राह्मण के घर में जन्म लिया तो ब्राह्मण वहीं से शुरू हो जाएगा, क्षत्रिय के जन्म जन्म लिया तो वहीं पे क्षत्रिय, शूद्र वैश्य जिसके भी घर में जन्म लिया वहीं से आपका जाति शुरू हो गई, ठीक है। अगला पॉइंट इसी तरह बताया गया है जाति वर्ग है। जाति क्या है? एक वर्ग है जबकि वर्ग में स्वतंत्रता है यानी कि फ्रीडम है। अगला कि जाति प्रथा में व्यवसाय पैतृक है जबकि वर्ग में नहीं। जाति प्रथा में व्यवसाय पैतृक है। जाति में जैसे कि आपके ब्राह्मण घर में जन्म लिया तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, पंडिताई का कार्य करते हैं, मतलब कि कथा सुनाते हैं, भागवत करते हैं, इस तरह के कार्य करते हैं, ठीक है, ठीक है। या फिर आपने किसी जैसे मौर्य घर में जन्म तो सब्जी उगाई जाती है उनके यहाँ, तो क्या होता है कि जो जात में प्रथा है ये व्यवसाय ज़्यादातर पैतृक होता है, ठीक है, ये मैं नहीं समाज खुद ही कहता है, जबकि वर्ग में ऐसा कुछ नहीं है। जाति प्रथा में अधिक प्रतिबंध है जबकि वर्ग में नहीं। जाति प्रथा में बहुत सारे प्रतिबंध हैं जबकि वर्ग में ऐसा कुछ नहीं है। इस पॉइंट को ध्यान रखेंगे। अगला एक जाति एवं वर्ग की सदस्यता को प्राप्त करने में अंतर है। अगला अंतर है कि जाति प्रथा अधिक स्थिर है जबकि वर्ग व्यवस्था में नहीं है। तो ये प्रमुख आपको डिफरेंस यानी अंतर तैयार कर लेना, ध्यान रखना है। प्रमुख प्रश्न है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि एम एन श्रीनिवास की दो पुस्तकों का नाम लिखिए। तो इनकी पहली पुस्तक, हालांकि यहाँ पर तीन पुस्तक के बारे में बताया गया है, लेकिन यहाँ पर आपको सिर्फ क्वेश्चन दो ही का कह रहा है, तो इसे जितने भी पूछेगा उतने आपको लिखना पड़ेगा। तो पहले इनकी पुस्तक है marriage and family in Mysore, ठीक है, जो कि 1942 में आई। दूसरी इंडियन विलेज है जो कि 1955 में आई, और तीसरी social change in modern India जो कि उन्नीस में आई। ये एम एन श्रीनिवास की प्रमुख बुक या फिर प्रमुख इनकी पुस्तकें हैं जिनको ध्यान रखना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है।
अगला प्रश्न इसी में है कि एम एन श्रीनिवास का अध्ययन कार्य किस गांव में था, मतलब उन्होंने कहाँ पर अध्ययन किया है चीज़ों के बारे में, समुदाय के बारे में, समुदाय से संबंधित जितने भी क्षेत्र हैं उनके बारे में, उसके बारे में प्रश्न पढ़ लीजिएगा। अगला कि एम एन श्रीनिवास के हिंदू धर्म के अध्ययन में आ रही कठिनाई को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो हालांकि ये क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। बेसिक परिचय, उनकी बुक कुछ है, इसके बारे में पढ़ लीजिएगा बस, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किस विद्वान ने सांस्कृतिकरण और पश्चिमीकरण की अवधारणा के द्वारा आधुनिक सामाजिक सांस्कृतिक परिवर्तन की व्याख्या की है? तो उनका नाम है एम एन श्रीनिवास, ध्यान रखेंगे। अगला कि पश्चिमीकरण की कुछ विशेषताएं बताइए। तो पहली विशेषता है तटस्थता, दूसरी प्रक्रिया के रूप में, तीसरी है चेतन एवं अचेतन प्रभाव, चौथी है संस्कृत की प्रभावित सांस, ठीक है, संस्कृत को प्रभावित करती है पश्चिमीकरण, और एक अगला है कि व्यापक अवधारणा, और अगली पश्चिमीकरण एक विचारधारा है। तो ये कुछ प्रमुख पश्चिमीकरण की विशेषताएं हैं, फीचर्स हैं जिनको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि परंपरा का शाब्दिक अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो परंपरा को अंग्रेजी में क्या कहते हैं बताइए, कमेंट में बताइए क्या कहते हैं। ट्रेडिशन कहते हैं, जो लैटिन शब्द ट्रेड ट्रेडर्स से बना है, जिसका अर्थ है हस्तांतरित करना। स्पष्ट है कि ऐतिहासिक रूप से जो सांस्कृतिक विशेषताएं एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित होकर कायम रहती है उन्हें परंपरा कहा जाता है। इस बात को ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण है। परंपरा की परिभाषा अलग अलग विद्वानों के अनुसार यहाँ पर प्रस्तुत है, जो कि आपको पढ़ लेना है। फिर चाइल्ड के अनुसार है, गिन्सबर्ग के अनुसार है, पढ़ लीजिएगा। अगला कि परंपरा का मतलब क्या है, तात्पर्य क्या है, तो ध्यान से सुन लीजिएगा। परंपरा का तात्पर्य व्यवहार के अनेक ऐसे तरीकों, नियमों, आदतों, मूल्यों या जीवन शैली से होता है जिन्हें संस्कृत का अंग मान लिया जाता है। परंपरा अनेक पीढ़ियों के संचित अनुभवों से बनती है, जिनको आप लोग रीति रिवाज बोलते हैं कि हमारे यहाँ भैया यही रीति रिवाज है कि इस पैटर्न से खाना बनेगा, इस पैटर्न से शादियाँ होंगी, इस पैटर्न से घर बनेगा। तो कुछ रीति रिवाज होती हैं, पूजा होगा फिर रीति रिवाज से, तो वो डिपेंड करता है आपके जिस सोसाइटी में रहते हैं उस पर। अगला प्रश्न है कि डॉक्टर योगेंद्र सिंह ने परंपरा को कब और किस पुस्तक में बताया है, तो ध्यान से सुन लीजिए योगेंद्र जी ने, ठीक है, मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडिया ट्रेडिशन में उन्नीस सौ तिहत्तर में इसकी व्याख्या की है, ध्यान रखेंगे। अगला कि राधा कमल मुखर्जी समाजशास्त्र विभाग के अध्यक्ष कब और कहाँ नियुक्त हुए थे, तो राधा कमल मुखर्जी समाजशास्त्र विभाग के अध्यक्ष 1921 में हुए थे, वो भी लखनऊ विश्वविद्यालय यानी कि लखनऊ यूनिवर्सिटी में, ठीक है। तो इसी तरह के प्रश्न आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। हालांकि ये जो पूरी की पूरी पीडीएफ है क्वेश्चन आंसर की, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो कि मैं आपको Telegram व्हाट्सएप पे डाल दूंगा, तो वहाँ से आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram व्हाट्सएप का लिंक है, तो दोनों से ज्वाइन होकर आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा, तो हम आपको पीडीएफ सेंड कर देंगे, तो आप तैयारी कर लीजिएगा। हालांकि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हम आपको बेसिक क्वेश्चन बताएं, बेसिक का मतलब यह हो कि क्वेश्चन बताया उसका शॉर्ट उत्तर बताया, ठीक है। बाकी जब भी प्रश्न आपको देखने को मिलेगा तो आप उसका उत्तर जिस हिसाब से बोलेगा लिखने के लिए, पचास शब्दों में बोलेगा तो पचास शब्दों में लिखिएगा, दो सौ शब्दों में बोलेगा तो दो सौ शब्दों में लिखिएगा, पाँच सौ शब्दों में बोलेगा तो पाँच सौ शब्दों में आपको लिखना होगा। तो इस प्रकार आप बना बना के भी लिख देंगे तब भी कोई बात नहीं, आपको नंबर दिए जाएंगे। बस आपको ध्यान रखना है, सभी प्रश्नों को उत्तर देकर आना है और ज़्यादा से ज़्यादा लिखने का प्रयास करना है। बाकी ऑल the best आपके एग्जाम के लिए। पीडीएफ प्राप्त करना है तो मैसेज कर दीजिएगा और आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद।